प्रिय विद्यार्थियों, आज हम कक्षा 12 हिंदी की पाठ्यपुस्तक आरोह भाग दो के काव्यखंड के अध्याय तीन में वर्णित कवि कुँवर नारायण द्वारा रचित दो कविताएँ, जिनका शीर्षक है कविता के बहाने और दूसरी कविता जिसका शीर्षक है बात सीधी थी पर, से संबंधित अभ्यास प्रश्न हल करने जा रहे हैं। आइए इन अभ्यास प्रश्नों को हम हल करें। कविता के साथ पहला प्रश्न पूछा जा रहा है, इस कविता के बहाने बताएँ कि सब घर एक कर देने के माने क्या है। बच्चे खेल खेल में सब घरों को एक कर देते हैं, सब घर एक कर देने के माने क्या है? इसका उत्तर हम लिखेंगे, सब घर एक कर देने का आशय यह है कि बच्चों में आपसी भेदभाव, अलगाव बोध तथा अड़ोस पड़ोस के अंतर को समाप्त कर दिया जाता है। बच्चे जब खेलते हैं तो वे आत्मीय भाव के साथ खेलते हैं, वो सद्भाव के साथ खेलते हैं। वो अड़ोस पड़ोस में जब भी जाते हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान पर आते और जाते रहते हैं, तो वो किसी प्रकार का भेदभाव नहीं करते, सभी के प्रति अपनत्व की भावना रखते हैं और वैसा ही आचरण करते हैं। बच्चे खेल में अपने पराये का भेदभाव भूल जाते हैं, सभी घरों को अपना घर जैसा ही मानते हैं। इस प्रकार सब घर एक कर देना होता है। अगला प्रश्न है, उड़ने और खिलने का कविता में क्या संबंध बनता है? चिड़िया की उड़ान और फूल का खिलना और बच्चों का खेलना, इस प्रकार के प्रतीकों का प्रयोग कवि ने इस कविता में किया है। प्रश्न में पूछा जा रहा है कि उड़ने और खिलने का कविता से क्या संबंध है। इसका उत्तर हम इस प्रकार से लिखेंगे कि चिड़िया उड़ती है और फूल खिलते हैं। चिड़िया उड़ती है और फूल खिलते हैं। इसी प्रकार कवि भी कविता की रचना करने में कल्पनाओं और भावनाओं की उड़ान भरता है। कल्पनाओं के रंगों द्वारा, कल्पनाओं के पंख लगा करके कवि भी अपने मन के भावों को अभिव्यक्त करता है। उसकी काल्पनिक उड़ान से कविता भी फूलों की तरह पल्लवित और विकसित होती है, सीमाओं से पार अपना प्रभाव छोड़ देती है। जिस प्रकार फूल खिल करके अपनी सुगंध और अपना रंग, चटकदार रंग हमारे आसपास बिखराते हैं, हमें आनंदित करते हैं, इसी प्रकार कविता भी बहुत दूर तक प्रसारित होती है और सीमाओं के पार तक जाकर के भी अपनी अपने भावों की अभिव्यक्ति द्वारा लोगों को आनंदित करती है। अतः उड़ने और खिलने से कविता का मनोगत उल्लास प्रकट होता है और अनुभूतिपूर्ण संबंध हमें इसमें नजर आता है। इस प्रकार उड़ने और खिलने का कविता से संबंध स्थापित होता है। अगला प्रश्न है, कविता और बच्चे का को समानांतर रखने के क्या कारण हो सकते हैं? जो हमने कविता पढ़ी, कविता के बहाने इसमें चिड़िया का उड़ना और कविता का उड़ना, चिड़िया का उड़ना और कविता का उड़ना, इसमें कवि यह कहता है कि चिड़िया कविता की उड़ान को नहीं जान पाती। फूल का खिलना और कविता का खिलना, इसमें कवि यह कह रहे हैं कि फूल भी कविता की खिलने को नहीं जान पाते, लेकिन कवि ने कविता और बच्चे को समांतर रखा है। ऐसा क्यों किया गया है? बच्चे आनंद प्राप्ति के लिए खेलते हैं, बच्चे आनंद प्राप्ति के लिए खेलते हैं और खेल में अपने पराये का भेदभाव भी नहीं करते। खेल खेल में उनका संसार विशाल होता चला जाता है, उनकी दुनिया एक नए आयाम तक बढ़ती हुई चली जाती है। कविता में भी स्वच्छंद शाब्दिक क्रीड़ा रहती है। कवि भी आनंद के लिए, आनंद प्राप्ति के लिए कविता की रचना करता है। कविता रचना करते समय वह सांसारिक सीमा को त्याग कर आनंदमयी कल्पनाओं की उड़ान भरता है, कल्पनाओं की उड़ान भरता है, इस प्रकार के भावों की सृजना करता है, इस प्रकार के भावों का संसार करता है, इस प्रकार की अनुभूतियों को प्रकट करता है जिनको सुनकर, जिनको पढ़कर पाठक अपने आप को आनंदित महसूस कर सके तथा अपने ही समान सभी को आनंदित भी देखना चाहता है। इसी कारण कविता और बच्चों को समानांतर रखा गया है। अगला प्रश्न है, कविता के संदर्भ में बिना मुरझाए महकने के माने क्या होते हैं? बिना मुरझाए महकने के क्या माने हैं? इसका उत्तर हम इस प्रकार से लिखेंगे, फूल तो खिलकर कुछ समय बाद मुरझा जाते हैं। फूलों को चटकदार रंग और फूलों की खुशबू कुछ समय पश्चात समाप्त हो जाती है, परंतु कविता कभी नहीं मुरझाती। कविता हमेशा तरोताजा रहती है, वह सदा ही खिली खिली रहती है और अपनी भावगत सुगंध को सदैव बिखेरती रहती है, अपने भाव सौंदर्य को हमेशा बिखराती रहती है। इस प्रकार कविता की कल्पना ऐसे फूल से की गई है जो कभी भी न मुरझाए और मादकता और सुगंध फैलाता रहे। वस्तुतः कविता अनंत काल तक जीवित रहकर आनंद का प्रसार करती हुई पाठकों को गुदगुदाती है, पाठकों को आनंदित करती रहती है। इस कारण उसकी सुगंध सदा बनी रहती है। इस कारण कविता की सुगंध, कविता का भाव सौंदर्य सदैव बना रहता है। भाषा को सहूलियत से बरतने से क्या अभिप्राय है? भाषा को सहूलियत से बरतने का क्या अभिप्राय है? उसका उत्तर लिखेंगे, भाषा को सहूलियत से बरतने का अभिप्राय है भाषा का सरलता, सादगी, सहजता एवं भावों के अनुरूप भावानुरूपता से प्रयोग करना।
कविता में या लेखन में शब्दों का प्रयोग भावों के अनुरूप होना चाहिए। भाषा पूर्णतया सुबोध हो, सरल हो और सीधे साधे शब्दों में संप्रेष्य हो, यानी सीधे साधे शब्दों में जिसका संप्रेषण किया जा सके, इस प्रकार की होनी चाहिए। इस प्रकार से भाषा को सहूलियत से बरतना होता है। यानी भाषा को जब हम बोलें तो हम भाषा का सरलता से, सादगी से, सहजता से और भावों के अनुरूप ही प्रयोग करें। किसी भी कविता में या कवि लेखन कार्य में हम शब्दों का प्रयोग भावों के अनुरूप करें, सरल सरल भा-, भाषा का प्रयोग हम करते हुए अपने भावों को अभिव्यक्त करें। बात और भाषा परस्पर जुड़े होते हैं, किंतु कभी-कभी भाषा के चक्कर में सीधी बात भी टेढ़ी हो जाती है। कैसे? कई बार हम जो कहना चाहते हैं उसका वह भाव अभिव्यक्त नहीं हो पाता जो भाव होना चाहिए। बात टेढ़ी होती चली जाती है। कैसे? इसका उत्तर हम लिखेंगे, बात और भाषा का परस्पर गहरा संबंध है। आप जो बात कहना चाह रहे हो और जिस प्रकार के शब्द आपने काम में लिए हैं, यदि शब्द उचित काम में लिए हैं तो आपके मन का भाव ठीक प्रकार से अभिव्यक्त होगा। जो बात आप कहना चाह रहे हो लेकिन यदि आपने ठीक शब्दों का प्रयोग नहीं किया है, ठीक शब्दों का चयन नहीं किया है, ठीक शब्दों को भली प्रकार से आपने नहीं बोला है, तो आप अपना विचार, अपना भाव व्यक्त नहीं कर पाएंगे। मानव द्वारा मन में उत्पन्न विचारों और भावों को भाषा या शब्दों के माध्यम से ही व्यक्त किया जाता है। व्यक्ति जैसा सोचता है, जैसा विचार करता है, जैसा उसका अनुभव होता है, उसी रूप में वह सहजता से अपनी बात कह देता है। परंतु कभी-कभी व्यक्ति अपनी बात को कलात्मक ढंग से कहना चाहता है, अलंकृत शब्दावली के साथ कहना चाहता है, उसको बहुत ज़्यादा सजा और संवार कर कहना चाहता है, तब वह चमत्कारपूर्ण भाषा के मोह में पड़ जाता है और ऐसे शब्द प्रयोग करने लगता है जो बनावटी होते हैं, जो कृत्रिम होते हैं, भावों के अनुकूल भी नहीं होते और बहुत ज़्यादा कठिन भी होते हैं, बहुत ज़्यादा क्लिष्ट भी होते हैं। इस तरह के चक्कर में पड़कर सीधी और सरल बात भी टेढ़ी हो जाती है। इसकी सरल सहज अभिव्यक्ति और संप्रेष्यता भी बाधित हो जाती है और सरल और सहज भाव में उसका अर्थ प्रकट नहीं हो पाता। बात यानी कथ्य के लिए नीचे दी गई विशेषताओं का उचित बिंबों और मुहावरों से मिलान कीजिए। इस कविता में हमें बहुत सारे बिंब देखने को मिलते हैं, तो सही बिंब को सही विशेषता के साथ में हमें मिलान करना है। बात की चूड़ी मर जाना, बात की पेंच खोलना, बात का शरारती बच्चे की तरह खेलना, पेंच को कील की तरह ठोंक देना, बात का बन जाना, इनको हमें सामने की तरफ सही विशेषता के साथ में जोड़ना है। बात की चूड़ी मर जाना, इसका आशय है बात का प्रभावहीन हो जाना। बात की चूड़ी मर जाना, बात का प्रभावहीन हो जाना। बात की पेंच खोलना, बात को सहज और स्पष्ट कर देना। बात का, बात की बात की पेंच खोलना, बात को सहज और स्पष्ट कर देना, बात का शरारती बच्चे की तरह खेलना, बात का पकड़ में न आना, बात का शरारती बच्चे की तरह खेलना। इसका आशय है कि बात पकड़ में नहीं आ रही है, बात का पकड़ में न आना। पेंच को कील की तरह ठोक देना, यानी बात में कसावट नहीं होना, बात में कसावट न होना, बात का बन जाना, बात बन गई, यानी हम जो कहना चाह रहे हैं उसको उसी प्रकार से हमने व्यक्त कर दिया कि सुनने वाले ने ठीक ठीक अर्थ ग्रहण कर लिया, बात बन गई। बात का बन जाना यानी कथ्य और भाषा का सही सामंजस्य बन जाना, कथ्य और भाषा का सही सही सामंजस्य बन जाना। प्रिय विद्यार्थियों, आज हमने कवि कुँवर नारायण द्वारा रचित कविता के बहाने शीर्षक से कविता और दूसरी कविता जिसका शीर्षक है बात सीधी थी पर, इन दोनों ही कविताओं से संबंधित प्रश्नों के उत्तर हल किए हैं। प्रश्नों के उत्तर हल करते समय आप अपनी उत्तर पुस्तिका में, अपनी नोटबुक में महत्वपूर्ण बिंदुओं को अवश्य अंकित कर लें। जहां पर भी आपको महत्वपूर्ण बिंदु अंकित करने हो वहां पर आप वीडियो को विराम दे दें, वीडियो को पॉज कर दें और उसके पश्चात महत्वपूर्ण बिंदु अंकित करने के पश्चात आप वीडियो को पुनः प्ले करके, पुनः चला करके देख सकते हैं। इस प्रकार से आप अधिक से अधिक लाभ उठा पाएंगे। अपने सहपाठियों को इन वीडियोस के बारे में बताएं जिससे कि वे भी इसका अधिक से अधिक लाभ प्राप्त कर सकें। अगले वीडियो में हम कैमरे के सामने अपाहिज इस शीर्षक से कविता लेकर आपके सामने पुनः प्रस्तुत होंगे। तब तक नमस्कार।